चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा the if the student of a class can be grouped exactly into six और एट और ten then the minimum of the student in tenth class. यदि किसी कक्षा में विद्यार्थियों को बिल्कुल छः या आठ या दस के समूह में किया जाता है तो दस कक्षा में विद्यार्थियों की न्यूनतम संख्या क्या होनी चाहिए? तो सिंपल सी बात, एक बात तो आप रख लीजिए माइंड में, जब वो बड़े से बड़ी वैल्यू बोलता है तो हमेशा एचसीएफ के बारे में बात करता है, और जब छोटी से छोटी वैल्यू के बारे में बात करता है तो हमेशा एलसीएम यानी लघुत्तम के बारे में बात करता है। यानी कि सिंपल सी बात है, उसने कम से कम मांगा है तो इन सबका आप क्या निकाल दीजिए, आप लघुत्तम निकाल दीजिए। लघुत्तम निकालने के लिए क्या करेंगे, इसे मैं पाँच से डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास में पाँच एक फैक्टर आ जाएगा इंटू में पाँच, तो दो से में से डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास में तीन आएगा, दो से डिवाइड करूँगा तो मेरे पास में ये चार आ जाएगा, तो इसका मतलब यहाँ पर दो आ जाएगा, फिर ये चार आ जाएगा, फिर ये तीन आ जाएगा, तो ये कितना चार तीन बारह और बारह पंजे साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। एक बार फिर देख लेते हैं इसका एलसीएम जो निकाला है वो कैसे निकाला है, सिक्स एट टेन। मैं चाहता था इसे और छोटा कर सकता था, बट आपको करना ही ऐसे है, शॉर्ट में कोशिश करनी है। धीरे धीरे जब आप करेंगे एक से दो बार में तो आपको क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअली क्या किया है। तो मैंने कुछ नहीं किया, मैंने इसमें से एक बड़ा नंबर उठाया था, जैसे उठाया मैंने टेन, जब मैं टेन से इसे डिवाइड करूँगा तो मेरा वन आ जाएगा, बट टेन में दो फैक्टर होते हैं, एक इंटू टू इंटू फाइव, तो अगर फाइव से मैंने डिवाइड किया तो ये मेरे पास टू आया होगा, फिर मैंने टू से डिवाइड किया तो मेरा ये टू से गया होगा टू, तो इस टू से मेरा ये भी तो जाना चाहिए, ये मेरा फोर हो जाएगा, ये मेरे पास में थ्री हो जाएगा। इस थ्री से डिवाइड करूँगा तो वन, ये फोर और ये वन हो जाएगा आपका। इस फोर से डिवाइड करूँगा तो ये वन, वन और वन आ जाएगा, यानी कि दस इंटू में तीन इंटू में आपका चार, ये आपका आ जाएगा वन ट्वेंटी, यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।